इस बिसेसग्य के अनुसार रोजाना ग्रहों के इस्तिती में बदलाव होते रहते हैं, जिसकी वज़ा से सभी 12 राशियां प्रभावित होती हैं। इन ग्रहों में बदलाव होने की वज़ा से मनुष्य का जीवन भी प्रभावित होता है, जिसके कारण मनुष्य को रोजाना अपने जीवन में बहुत से उतार चड़ाओं का सामना करना पड़ता है। आपको बता दें कि आज 29 जनवरी 2019 की रात को 11 बजकर 18 मिनत से शुक्र का राशी परिवर्तन होने वाला है। ये अपने शत्रू राशी धनू राशी में प्रवेश करेंगे, जिसकी वज़ा से इसका प्रभाव सभी 12 राशियों पर कुछ न कुछ जरूर पढ़ने वाला है। आज हम आपको इस खबर के माध्यम से शुक्र का धनू राशी में प्रवेश करने की वज़ा से आपकी राशियों पर कैसा असर पढ़ने वाला है। इसके बारे में आपको जानकारी देने जा रहे हैं। तो आएए जानते हैं कि किन राशियों को इसका फायदा मिलेगा फिर उसके बाद हम आपको बताएंगे उन राशियों के बारे में जिन पर संकट आने वाला है। तो आईए सबसे पहले जानते हैं उन साथ राशियों के बारे में जिनको शुक्र के परिवर्तन करने से खास फायदा होने वाला है। पहला मेश राशी, मेश राशी वाले ब्यक्तियों को शुक्र के राशी परिवर्तन की वज़ा से इनको अपने कारियों में अच्छा लाब मिलने वाला है, इस राशी वाले लोगों को नए वस्तरों और अभूशनों की प्राप्ति हो सकती है, स्वास्त के लिहाज से आपका समय बहुत ही ब्यातर रहेगा भाई बंदुओं से आपको लाभ और सहयोग मिलने के योग बन रहे हैं आपको अपनी किस्मत का पूरा साथ मिलने वाला है आप अपना जीवन खुशहाली पुर्वक ब्यातीत करेंगे दूसरा ब्रिशब राशी ब्रिशब राशी वाले ब्यक्तियों को शुक्र के राशी परिवर्तन की वज़ा से धनलाब मिलने के योग बन रहे हैं आपको आर्थिक संकटों से छुटकारा भी मिलेगा जो भी समस्याएं आपके जीवन में चल रही हैं वो बहुत ही जल्दी दूर होने वाली है सुक्सोविदाओं की चीजों में बढ़ोतरी होगी आपको अपने किसी भी रिश्टेदार से अच्छा लाब मिलने का योग बन रहा है आप अपने कार्य अस्थल में लगतार प्रगती की ओर बढ़ेंगे आपकी आर्थिक इस्तिती बहुत ही बहतर रहेगी तीसरा सिंग राशी सिंग राशी वाले ब्यक्तियों को शुक्र के राशी परिवर्तन की वज़ा से संतान से लाब मिल सकता है धन प्राप्ति के बहुत से साधन आपको मिल सकते हैं समाज में मान सम्मान और प्रतिष्ठा में बृद्धी होगी आप अपने शत्रों पर बिजय भी हासिल करेंगे आपको संतान सुख भी मिल सकता है और जो लोग शात्र हैं, उनको प्रतियोगी परिक्षाओं में सफलता हासिल होगी। प्रेम प्रसंग में जो भी ब्यक्ति हैं, उनको प्रेम संबंधित मामलों में सफलता मिलने के पूरे-पूरे योग बन रहे हैं। चौथा कन्याराशी, कन्याराशी वाले ब्यक्तियों को शुक्र के राशी परिवर्तन की वज़ा से उनकी सभी इक्षाएं पूरी होने वाली हैं। इस राशी वाले लोगों को आर्थिक लाब के औसर हासिल हो सकते हैं। आपके जीवन में खोशियां ही खोशियां आने वाली गर परिवार के लोगों के बीच तालमेल अच्छा बना रहेगा, वाहन सुख की प्राप्ती भी हो सकती है और आपको अपनी माता से लाब मिलने के योग बन रहे हैं, आपके मानसिक चिंताएं भी दूर होंगी और आप अपना जीवन अनंदित हो करके ब्यतीत करेंगे पाचवा, तुला राशी, तुला राशी वाले ब्यक्तियों को शुक्र के इस राशी परिवर्तन की वज़े से इनके साहस और प्राकरम में बढ़ोतरी हो सकती है, धन कमाने के बहुत से औसर आपके हाथ लगेंगे, अधिनस्त लोगों का पूरा सहयोग भी मिलेगा, आपके भाग्य में ब्रिद्धी होगी, कारे अस्थल में आपको सम्मानित किया जा सकता है, भाई बहनों का पूरा सहयोग मिलेगा, आपको अपने ब्यापार में भारी मुनाफा मिलने के योग बन रहे हैं, स्वास्त के लिहाज से आने वाला समय बहुत ही उत्तम रहेगा, आपको पुरानी बिमारियों से छुटकारा भी मिलेगा, छठा, मकर राशी, मकर राशी वाले ब्यक्तियों को शुक्र के इस राशी परिवर्तन की वज़ा से मित्रों से अच्छा लाब मिलने वाला है, आप आर्थिक मामलों में लगतार उन्नती की ओर बढ़ेंगे, आपको सुक क प्राप्ति होगी, आपका समाजिक दायरा भी बढ़ेगा, कुछ लोग आपके ब्यहवार से बहुत ही प्रभावित हो सकते हैं, कारे अस्थल में उच अधिकारी आपकी बातों का पूरा समर्थन करेंगे, जिसका लाब आपको भविश्य में जरूर हांसिल होगा, अगर आ आप निवेश करते हैं, तो उसमें भी आपको अच्छा लाब मिल सकता है, सात्मा, कुम्भराशी, कुम्भराशी वाले ब्यक्तियों को शुक्र के राशी परिवर्तन की वज़ा से आर्थिक समस्याओं से बहुत ही जल्दी छुटकारा प्राप्त होने वाला है, आपकी कु समबंधों में मधूरता आएगी, जीवन साती का भी पूरा सहयोग प्राप्त होगा, आप किसी अच्छी जगह पर घूमने भी जा सकते हैं, प्रतिष्ठित लोगों से मुलाकात होगी, जिसकी वज़ा से आपके कैरियर में कुछ अच्छे बदलाव भी देखने को मिलेंग तो दर्शकों ये थी वो सात राशियां जिनकी आज रात शुक्र के धनु राशी में प्रवेश करने से खास फायदा होने वाला है, जबकि वहीं कुछ राशियां ऐसी भी हैं, जिन पर भारी संकट भी आ सकता है और इनको कोई बड़ा नुक्षान भी हो सकता है अब हम आपको बताते हैं बाकी की बची हुई उन राशियों के बारे में और जानेंगे की कैसा रहेगा इनका आने वाला समय, तो चलिए जानते हैं उन बाकी के राशियों के बारे में जिनको शुक्र के गोचर करने से भारी नुक्सान होने वाला है मिथुन राशी वाले ब्यक्तियों को शुक्र के राशी परिवर्तन की वज़ा से मान सम्मान का नुक्सान हो सकता है आपको अपनी मेहनत के अनुसार फल की प्राप्ति नहीं हो पाएगी जिसकी वज़ा से आप बहुत ही चिंतित नजर आएंगे जीवन साती से मतभेद होने के योग बन रहे हैं किसी भी महिला की वज़ा से आप अपमानित हो सकते हैं इसलिए आप महिलाओं के प्रति सतर्क रहें इस राशी वाले लोगों को धन हानी का सामना करना पड़ेगा आपके स्वास्त में भी गिरावट आ सकती है आप बेवज़ की यात्राओं पर भी जा सकते हैं जिससे की आपकी परिशानिया और भी अधिक बढ़ सकती है करक राशी करक राशी वाले ब्यक्तियों को शुक्र के राशी परिवर्तन की वज़ा से दुश्मनों से शावधान रहने की जरूरत है आपकी शत्रूं में ब्रिद्धी होने के योग बन रहे हैं यानि आपकी शत्रूं में बढ़ोत्री हो सकती है अगर आप साजेदारी से कोई भी कारे को कर रहे हैं तो उसमें आपको नुक्सान उठाना पड़ सकता है जीवन साती से वाद बिवाद होने के योग बन रहे हैं आप किसी दुरघटना का शिकार भी हो सकते हैं कारे अस्थल में बहुत सी बाधाओं का सामना करना पड़ेगा आपको धैर्य और सयम बना कर रखना बहुत ही जरूरी है ब्रिश्चक राशी ब्रिश्चक राशी वाले लोगों को शुक्र के राशी परिवर्तन की वज़ा से संतान से कश्ट मिलने के योग बन रहे हैं विद्यार्थियों को परिक्षाओं के लिए अधिक अभ्यास करने की जरूरत है आपके शत्रू शक्रिय रहेंगे किसे भी इस्तरी से आपको लाभ मिल सकता है घर परिवार के लिए नए वस्तरों और अभूशनों की आप खरिदारी भी कर सकते हैं लेकिन आपको अपनी आय और खर्चों का संतुलन बना कर रखना होगा धनू राशी धनू राशी वाले व्यक्तियों के लिए शुक्र के राशी परिवर्तन की वज़ा से आने वाला समय मिला जुला साबित रहेगा आप अपने शत्रू को परास्त करेंगे अविवाहित लोगों का विवा होने का योग बन रहा है आपको अपने व्यापार में मध्यम लाब मिलेगा आपको अपने खान पान पर ध्यान रखना होगा अन्यता पेट से संबंधित विकार पैदा हो सकते हैं माता पिता का पूरा सहयोग प्राप्त होगा आपकी आर्थिक इस्तिति समान्य रहेगी मीन राशी वाले ब्यक्तियों को शुक्र के राशी परिवर्तन की वज़ा से शारिरिक कश्टों का सामना करना पड़ेगा मानसिक चिंता अधिक रहेगी फिजूल खर्ची होने की संभावना बन रही है कारशेत्र में भी कई समस्याओं का सामना करना पड़ेगा आपके शत्रू आपको नुकसान पहुचाने की पूरी-पूरी कोशिश में लगे रहेंगे इसलिए आप साउधान रहें राजी की ओर से आपको परिशानियां पैदा हो सकती है या फिर किसी रिष्टेदार के साथ वाद बिवाद होने के योग भी बन रहें है किसे भी मामले में आप सोच विचार करके ही फैसला लेजिए किसे भी प्रकार की जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें